जै शनी देर प्रियभग कड़ों मैं स्वामी राजशी शनी पीठ मंदित इस्ट पटे लगर नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तोत हूँ और आस्ट्रोलोजी में रुच्ची रखता हूँ दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूजने पिताश्री गुरु रजीष रिशी ची के निर्देशन में ऐस्ट्रोलोजी नियूमरोलोजी एवं धर्म गंतों का अधयान कर रहा हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एस्ट्रोलोजी एक साइंस है जिसके सिधान्तों को हमारे रिशी मुन्यों ने वर्षों की तपस्या से और रिसर्च करकर हमारे धर्म शास्तों में पंकित किया है मैं आज इनी वैज्ञानिक सिधान्तों के अधार पर और आज के ग्रे नक्षत्रों की सित्यों के अधार पर आपको आपका राशीफल बताने जा रहा हूँ तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज कराशिकर। इस दौरान किसी भी शुपकाले की शुबात करने से, आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी, आज राहुकाल, शान पांच बजी से लेकर, साड़े छेवे जित तक रहेगा, इस दौरान आप किसी भी शुपकाले को करने से बचें, यदि आप भी अपने जीवन में किसी भी स सिती बनी रहती है, या आपके बच्चों का स्वास्ते आए दिन बिगड़ जाता है, या अपने जीवन में आप अन्य किसी समस्या से परिशान है, तो तुरंती स्क्रीन पर दियेवे नंबरों पर हमें संपर्द करें, और मुझसे, यानि कि स्वामी राजशी से, अपनी राशी का जातक बड़ी सललता से करकर अपने लिए इत मंचाहत जीवन साती जल से जल प्राप्त कर सकता है, यदि आप भी आज इस उपाई को जानना चाते हैं, तो लास्तर मेरा ये वीडियो देखते रहे हैं, आईए आप जानते हैं कि मेश यानि कि एरीस राशी वाले ज आज आपको आम दिनों के मकाबले जादा पेशेंट्स मन ले आएंगे, यदि आपकी दवाई की दुकान हैं, तो आज आपकी सेल्स में भी इजाफा होगा, जिससे आप अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा पाएंगे, आज आपकी निद्रा में कोई बादा नहीं आएगी और बहतरी नींद लेकर प्रातरकाल तरो ताजा होकर उठेंगे, जो लोग विदोईशों में पर्मनेंट रेजिडेंसी के लिए अप्लाई करना चाते हैं, आज इस दिशा में आपके द्वारा उठाया गया कोई भी तदम आपको शुपफल देगा, आज दूद और पानी के ब्याबारियों के हाथ से कोई बड़ा ओर्डर निकल सकता है, आज आपकी माताजी का स्वास्त बिगड़ने से आपको डॉक्टरों के चक्कर लगाने बढ़ सकते हैं, जिसकी वज़े से आपको अपने बने-बनाएं प्लांस को कैंसल करना पड़ेगा, आज जूट बोलना आपको बहन का नुक्सान पहुचा सकता है, आज अपने ससुराल पक्ष से चावल और मिश्री गिफ्ट में लेकर अपने कारे स्थल पर कैस बॉक्स में रख लें, इससे आपके धन के मंडारों में रिद्धी होगी, आज आप अपने घर के लिए कोई भी लोहे का समान ना आज का आपका राशी फल देखते हुए, मैं आपको तीन स्टार देता हूँ, जिन भी व्यक्तियों ने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वेर सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाकर हमारे हर आज सरकारी नियम कायदों में किसी बदलाव से आपके बिजनस में आरे ही रुकावटें कम हो सकती हैं। आज छुट्टी के दिन का लाव उठाकर आप सभी सुपसुविदाओं का आनम लेंगे जिससे आपके पूरे हफ़ते की काम कितना मिट जाएगी। आज आपको समाज सेवा के कारें में भी भाग लेना चाहिए और समाज के उत्थान के लिए अपनी शम्ता के अनुसा योगदान देना चाहिए। परिंतु आज रात को बुरे सपने आने से आपकी नीन भंगो सकती हैं। इसलिए मेरी आपको सलाय हैं कि सोने से पूर, मेडिटेशन अवश्य करें, इससे आपका मन शांत होगा और चैन की नीन लेने में आपको आसानी होगी। आने वाले एक्जाम्स की नर्वर्सनेस के कारण आज टूडेंट्स का मन पढ़ाय में नहीं लग पाएगा और वे विचलत होते रहेंगे। आज लो ब्लड प्रेशर के मरीजों को अपना विशेश तोर पर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आज स्वास्त बिगडने से आप विस्तर पकड़ने की ले मजबूर हो सकते हैं। आज आप डिनर में दूद और धही और पनीव का उपियोग अवर्ष्य करें। आज प्रातर का लोटकर पवित्र होकर सूर्य देपता को मीठा अर्थ प्रदान करें। आज का आपका राश्री फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ। आईए अब जानते हैं कि मित्र यानि कि जमेना राश्री वल जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा। आज छुट्टी का दिन होने के कारण आप उसे आलस्ते की भेट चड़ा सकते हैं। जिसका आपको बाद बश्तावा होगा। इससे बहतर ये है कि आप रातक आप उठें और अपने सभी पेंडिनिक कारणों को निप्टा लें। ताकि एक साथ आप पर काम का बहुत जादा लोड ना आपाए। आज आपको अचानक धंक्राप्ती के योग बंते दिखाई दे रहे हों। आज आपके सला और मश्वरे को मान कर आपके मित्रों की प्रगती होना तय है जिसके लिए वो आपको धन्यवाद देंगे। आज आपके बच्चे आपको उन पर गर्व करने का मौका ब्रदान करेंगे और आप उनके उज्वल भविश्य को देखकर निश्चन्त हो जाएंगे। आज नहा वान खरीदने के लिए आपका दिन उत्तम है। आज लोग आपके तेजकी और आकरशित होंगे और आपसे एक लॉंटर्म बिजनस रिलेशन्शिप बनाने की चाहा रखेंगे। परत्तु आज घर्मन करने से आप इस मौके को हाथ से गवा सकते हैं इसलिए साब धान रहें। जुबान फिसलने से आज आपकी समाज में किरकरी हो सकती हैं। इसलिए बहुत सोथ समझ करी कुछ कहें और शब्दों का चनाप घंबीरता से करें। आज आपके गोटनों में अचानक धर्थ उठाने से आप चलने फिरने में तकलीफ मैसूस कर सकते हैं। आज आप अपने सेर पर टोवी अवश्य पहने। आज काले कपड़े धानक करने से भी आप परेज करें। आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको 4 स्कार देता हूँ। अब मैं 5 दिनों के मुकाबले आपको जादा कस्टूमर्स मिलेंगे। आज आपके आत्म विश्वास में कमी आएगी और अपनी मेहनत का मन वांचित फल ना मिल पाने के कारण आपको अपनी शम्ताओं पर भी डाउट होने लगेगा। ऐसे नेगेटिव विचार आपके लिए अति दर मेसूस करेंगे। आज चावल के थोग वियापारियों को नुक्सान होने की संबाबना दिखाई दे रही है। आज सफेद कुत्ते को बोजन कराना आपके लिए अतिन्शुब होगा। आज आप अपने घर में प्रयोग करने के लिए पीतल के बरतन खरीदे। आज किसी जरूरतमन व्यक्ति को यहुदान करना भी आपके लिए अतिन्शुब होगा। आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूं। बिद्धी नहीं आप आ रहे है। आपके पास धन्यकी कमी बनी रहती है। यहापका स्वास अच्छा नहीं रहता आप हर समय बेमार रहते हैं या आपके बच्चे पेमार रहते हैं। या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप तेड़े से तो आप स्क्रीन पर आ रहे है नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या इमेल के माध्यम से या वाटसाप वीडियो कॉल के द्वारा गुरू रज़ी शिशी जी से या गुरू मारुक्मनी जी से या निम्रोलोजी के माध्यम से अपने लिए या अपने बच्चों के लिए एक लखी नाम जानने के लिए अपने व्यापार के लिए एक भागेशाली नाम जानने के लिए जिससे कि आप दिन दुनी राच्चोगनी प्रगति करें आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक छोटी सी पीज जरूर देनी होगी जिसका प्रयोग शनी पीठ मंदे के व्यवस्ता चलाने के लिए हमारे द्वारा गरीब लड़कियों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टिटूट चलाने के लिए हर कर्म के काम जैसे की यग्यों मायग्यों के आयोजन के लिए प्रशादेव लंगर के वित्रण के लिए किया जाता है आपके द्वारा दी गई इसी पीस में से हम अगले दिन प्रमुक रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा हवश्य करते हैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सिंग यानि कि लियो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भीतेगा। आज आपकी मेनत ही आपकी किस्मत के देवाजे खोलेगी और आज अपने परीश्रम से भाग़े वो भी आप अपने अन्यकूल बनाने में समर्थ होंगे। आज आपकी वानी की मतुरता से आपके कट्टर विरोधी भी आपके कायल हो जाएंगी। आज यदि आपके रिष्ट समाचार प्राथ हो सकता है। आज यदि आप किसी का भी बुरा सोचेंगे तो उल्टा आप ही वर्बाद हो जाएंगे। आज आप अपनी आईज में भी स्ट्रेइन मेसूस कर सकते हैं। आज परीचर के व्यपारियों का व्यफसाइट कस्टुमर्स ना मिलने की वज़े से थंडा पड़ा रहेगा। आज दुर्गा माता की उपासना अवश्य करें। आज व्रत रखना भी आपके लिए शुब होगा। आज का आपका राशिवत देखते हुए मैं आपको दो स्टार्ट देता हूँ। आज पास के लोगों के लिए एक मोटिवेशन बनेंगे। आज छुट्टी का दिन होने के गारण आप अपने होबीज के लिए टाइंग निकाल पाएंगे और उसमें ही मद्म होकर आज आपका दिन बीतेगा। आज विजनसमेन को थोड़े बहुत उतार चड़ाबों का सा करें। आज आज आप दूद और धहीं दान ना करें। आज आप हरे वस्त धान करने से भी परिस करें। आज का आपका राशी पल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं। आज आप जानते हैं कि तुला यानि कि लिब्रा राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा। आज आप मुश्किल से मुश्किल हालातों को बरदाश्ट कर जाएंगे और अपना सहियम बनाए रखेंगे। और आपको देखकर दूसरे लोग भी अपना होसला बना भांगेंगे जिससे आप पीछे ना हटे क्योंकि उन्हें कॉंसेप समझाने से आपकी अंडरस्टांडिंग भी बहतर होगी। आज हाई व्लड प्रेशर के मरीशों को विशेश तोर पर अपना ध्यान रखने की जरूवत है। आज रक्त चाप बढ़ने से आपको हॉस्प करियर में आपको फायदा हो सकता है। आज किसी जरूर्म व्लक्ति को दूर्ड और धही दान करने से आपको शुदवल प्राक्थ होगी। आज किसी गरम वस्तू से संपर में आने से आपके जल जाने का खत्रा बना हुआ है। इसलिए साफधानी बढ़ते। आज सूर्य द राशी फल देखते हुए मैं आपको 4 स्टार देता हूँ चलिए आप जानते हैं कि व्रिश्चिक यानि कि स्कॉर्पियो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बितेगा आज आप चुस्ती फुर्ती से अपने सभी कारियों का निप्टारा कर लेंगे जिसे अपने मरो रंजन के लिए भी आप समय निकाल पाएंगे यदि आपने वीजा के लिए अपलाय किया हुआ था तो आज आपकी अब्लिगेशन क्लियर होने की सूचना आपको प्राप्त हो सकती है आज आप अपने माता पिता को भी आप पर गर्व करने का मौका देंगे आज अपने अध्यापकों और गूरू के साथ कुछ समय बिताएं और उनसे करियर एडवाइस अवश्य ले आज उनकी एडवाइस और आशिरवाद से आपका प्रगती होना तेह हो आज रिदय के मरीजों को विशेश तोर पर अपना ध्यान रखने के जुरूरत है आज आप अपने खान पान पर सायम बनाए रखें आज खर्चा अधिक होने से भी आपकी चिंताएं बढ़ सकती है आज आप अत्यांत साबधानी बढ़ते हैं आज भूल चूप में आप अपना वालेट या फोन रास्ते में गुमा सकते हैं या वो चोरी हो सकता है आज सूरे देपता को प्रातरकाल पवित्र होकर मीठा अर्थ अवश्य प्रतान करें इससे आपको सूरे देपता का आशिवाद प्राप्त होगा आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ चलिए आप जानते हैं कि धनू यानि कि साजिटेरियस राशिवाले जातक होगा आज कर दिन कैसा भी देगा आज आपके business competitors आपके website की negative publicity करने का प्रयास कर सकते हैं परन्तु वे उसमें सफ़ल नहीं हो पाएंगे और customers आप पर भरोसा बनाई रखेंगे यदि आपका अपना website है तो आज आप पर धनकी वर्षा होगी और कोई बड़ी opportunity आज आपके हाथ लग सकती है tourist taxis के business में कारेद लोगों को भी आज customers अधिक मिलेंगे यदि आप किसी परिशानी में फसर हुए हैं तो आज आपके मित्रगण भी आपकी साहिता करेंगे और आपको उस परिशानी से निकाल लेंगे परन्तु आज आपकी बेहन की तबियत अचानक भी गड़ सकती हैं इसलिए उनका ख्याल रखें students आज रातरी में पढ़ने से बरेश करें आज रात में पढ़ा हुआ lesson आपको याद नहीं रहेगा और आपकी मेनत विर्थ हो जाएगी आज अंदे व्यक्ति की सहेता करके उनसे आशिवाद लेना आपके लिए अध्यान शुब होगा आज स्तांबे के बरतन किसी ज़रों नर्टी को दान करना भी आपको शुब फल पतान करेगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मकर यानि की कैप्रिकॉन राशी वाले जातक होगा आज का दिन कैसा दितेगा आज आपका ड्रेसिंग सेंस बहतरीन होगा और आपकी परसनालेटी को निखारेगा आज समाद सेवा में कालोय अतलोकों को उनके काम के लिए समान मिल सकता है और एक समाद सेवा के रूप में आपकी पहचान और मजबूत हो सकती है आज अपने भाईयों के साहता मिलने से आप हर मुश्किल का सामना करने में सक्षम हो जाएंगी आज आपके बल का सामना भी कोई नहीं कर पाएगा और विशेश तोर पर सेना में कादर जवानों को आज अपने शौलग का प्रदर्शन करने का मौका प्राप्त हो सकता है परंतु आज आपके पिताजी को अपने बिजनस में लॉस उठाना पर सकता है चुनाप में किसी बड़ी पार्टी का टिकेट मिलने के आपकी मेंत्वकांशाओं पर भी आज पानी फिर सकता है जिससे आप निराश हो सकते हैं आपके दादाजी की तवियत खराब होने से भी आज आपकी भागदौर बढ़ सकती है यदि आपके ऐसा लगता है कि आपके सब्य संबंदियों का स्वास्ते या आपका अपना स्वास्ते बार बार पिगड़ जाता है और आप डॉक्टर के चक्कर ही लगाते रह जाते हैं तो तुरंती स्क्रींग पर दियोए नमबरों पर हमें संपर करें और मुझसे यानि की स्वामी राज़शी से अपनी कुंडली दिखवा कर ऐसे उपाय प्रात करें जिनसे आपका स्वास्ते बेहतर होगा और आप अपना समय डॉक्टर के चक्कर लगाने में व्यर्थ नहीं करेंगे आज का आपका रासी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वोचमतकारी उपाय जिसे करने से यदि आपके विवाम में देरी हो रही है और आप अपने मन चाहिए जीवन साती की तलाश को जल्द ही पूरा करना चाहते हैं तो इस उपाय को अवर्शे करें आटे की दो लोई बना लें और उन्हें पेड़ का आकार दें और उनकर हल्दी छिलकतें साथ में गुड़ और चना रखें और किसी गाय को खिला दें जब आप गाय को खिला रहे हो तो उज़े अपने हाथों से ही खिलाएं और नीचे ना रखकर छोड़ जाएं यदि आज आट शद्धा पूर्वक इस उपाय को करते हैं तो निश्चित तोर पर आपके शादी में आ रही हर बादा दूर हो जाएगी और जल्दी आप एक मंचाहत जीवन साथी प्राप्त कर लेंगे चलिए आप जानते हैं कि कुम यानि कि आगवेरेस राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा आज आपका स्वास्त उत्तम बना रहेगा और आप प्राप्त का लोड़ कर खुद को चुस्त और दुरुस्त महसूस करेंगे चलिए आज की दिन विशेत तौर परखास है, आज कस्टुमर्ज भी आपको अधिक मिलेंगे और बढ़े ओर्डर भी आज आपको प्राप्त होंगे जिसे आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा कमाने का अफसर प्राप्त होगा आज आपके कारण आपके पिता जी का भाग्य भी चमक उठेगा और उन्हें अपने व्यक्साय में फाइदा होता हुआ नजर आ रहा है आज यदि आप अपने मित्र की साहता करते हैं तो आज आप दोनों को ही पैसे कमाने की एक अच्छी opportunity प्राप्थ हो सकती है सरकारी करमचारियों को आज उनके मंचा हिस्तान पर ट्रांस्वर होने की सुचना प्राप्थ हो सकती है आज आप दूसरों के कारण में दखल अंदाजी देने से परेज करें क्योंकि इससे आज आपकी बदनावी होने की संबावना दिखाई दे रही है आज शाम के समय पीपल के व्रिक्ष पर जल अवश्य चड़ाएं आज आप मंदिर से प्रसाद विरेंट करने से परेज करें आज का आपका राशी पर देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ चली आग जानते हैं कि मीन यानि कि पाईसिस राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा आज आपके ससुलाल पक्ष की ओर से आपको फाइदा होता हूँ नजर आ रहा है और आपके ससुलाल पक्ष के किसी व्यक्ति के साथ से आज आज आपकी प्रगती होगी यदि आपने सरकारी नौकरी के लिए एपलाई कर रखा था तो आज आपको शुब समाचार प्राप्त हो सकते हैं और इंटर्व्यू के लिए कोई कॉल आ सकता है राजनीती के शेतर से संबन रखने वाले व्यक्तियों को आज चुनाव लड़ने के लिए किसी बड़ी पार्टी का टिकेट मिल सकता है आज आप समाच सेवा करने के लिए भी प्रेरित होंगे और समाच के उधार के लिए काम करने से आपको मन की शादी का अनुबव होगा परन्तु आज आपको क्रोध अधिक आ सकता है जिससे आप अपने परिवार के सदस्यों को नराज कर सकते हैं सर के जड़ते बाल देखकर आज आप चिंतित भी हो सकते हैं यदि आपकी शादी की बात कहीं पर चल रही थी तो आज उसमें अर्चने आ सकती हैं यदि आपको ऐसा लगता है कि आपकी शादी में अनावश्यक विलम्भ हो रहा हैं और आप जल ही एक योग के जीवन साथी की अपनी तमन्ना को पूरा करना चाते हैं तो तुरंती स्पीन पर दियों नमरों पर हमें संपर करें और गुरु रजनी शिशी जी या गुरु मारुकमनी द्वारा अपनी कुंडली दिखवा कर ऐसे उपाय प्रात करें जिनसे आपके विवा के जल्द योग बन जाएंगे आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ भारत के विशी मुनियों ने हजारों वर्षों की खोज और तपस्या से मनुष्य की परिशानियों को दूर करने का अद्बूत तरीका यग्य एवं मंत्र विज्ञान खोजा पूरी दुनिया में अपने कश्टों को दूर करने का ऐसा कोई दूसरा साधन नहीं है अगर आप अपने जीवन में पैसा, वैपार, केरियर, शादी, प्यार, ग्रेहों का दोश, शत्रू या अन्ने किसी समस्या से परिशान है तो आप हमारे शनी मंदिर में गुरु रचनीश रिशी जी और गुरुमा रुत्मनी जी से अपने ग्रेहों की परिशानियों को दूर करने के लिए स्वैम आकर या ओनलाइन विशेश यग्य अनुष्ठान कराएं गुरुमा रुत्मनी जी अब तक विभिन प्रकार के हजारों यग्य और अनुष्ठानों को देशी और विदेशी भगतों के लिए अपने पवित्र हातों से सफलता पूर्वक संपन कर चुकी हैं अधिक जानकारे के लिए संपन करें करें